Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं सभी लोग अच्छे होंगे एंड तैयारी पूरे फ्लो में आपका जो है वो चल रहा होगा। फ्लो नहीं टूटना चाहिए, इसीलिए सेहत का ख्याल अपनी ज़रूर रखें। MCQs on Indian economy का सेकंड लेक्चर होगा जो आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा आपके UPSC EPFO के एग्जाम के लिए। ठीक है, प्रोसेस वही है, पांच क्वेश्चंस आएंगे, आपने एक क्वेश्चन देखना है, समझना है, आंसर करने की कोशिश करनी है एंड then solution समझना है। चलिए पहला question, Which of the following would cause the aggregate demand curve to shift to the right? Aggregate demand curve right को शिफ्ट कब होगा? ठीक है, इसके लिए सबसे पहले इस क्वेश्चन के लिए, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको पता होना चाहिए कि एग्रीगेट डिमांड क्या होती है और एग्रीगेट डिमांड कर्व क्या होता है। तो ऑप्शंस आपके ये रहे। पहला ऑप्शन क्या कह रहा है कि an increase in the purchases by federal government. अगर फेडरल गवर्नमेंट जो है, जो सरकार है, अगर वो परचेजेज अपने इंक्रीज कर देती है। Increase in the real interest rate, अगर इंटरेस्ट रेट इंक्रीज हो जाता है। एप्रिसिएशन ऑफ अमेरिकन डॉलर, अगर अमेरिकन डॉलर का प्राइस इंक्रीज हो जाता है। Decrease in the money supply, अगर मार्केट में जो पैसा है वो कम कर दिया जाता है, पैसा कम सरकारें करती हैं इन्फ्लेशन कम करने के लिए, ठीक है, क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव मेथड्स का इस्तेमाल करके। तो आंसर इस केस में क्या होगा? आंसर होगा इस केस में आपका ऑप्शन ए। अगर फेडरल गवर्नमेंट जो अपने परचेजेस बढ़ाती है तो एग्रीगेट डिमांड कर्व शिफ्ट हो जाएगा राइट को। अब एग्रीगेट डिमांड कर्व सबसे पहले होता क्या है या एग्रीगेट डिमांड क्या होता है वो समझते हैं। तो एग्रीगेट डिमांड को अगर आप डिफाइन करोगे तो ये एक इकोनॉमिक मेजरमेंट होता है of the total amount of demand for all the finished goods and services produced in the economy. जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज Economy में प्रोड्यूस हो रहे हैं उनकी जो डिमांड की क्वांटिटेटिव वैल्यू है उसको हम एग्रीगेट डिमांड बोलते हैं। ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं? एग्रीगेट डिमांड बोलते हैं। तो इसको हम मनी के टर्म्स में एक्सप्रेस करते हैं। अब अगर सरकार, पहला ऑप्शन क्या था कि अगर फेडरल गवर्नमेंट अपने परचेजेस बढ़ा देती है, तो अगर फेडरल गवर्नमेंट अपने परचेजेस बढ़ा रही है तो जाहिर सी बात है कि एग्रीगेट डिमांड जो है वो बढ़ गई है। ठीक है, एग्रीगेट डिमांड जो है वो बढ़ गई है। अगर पहले क्वांटिटी वन जो है, हम एग्जांपल ले लें कि भाई पहले क्यू वन जो है सेल हो रहा था, यानी कि मैं क्यू वन को कह दूं दस यूनिट सेल हो रहे थे, अब बीस यूनिट सेल हो रहे हैं। क्यों? क्योंकि सरकार जो है वो दस यूनिट खरीदना उसने और ज्यादा चालू कर दिया है। ठीक है, तो क्वांटिटी बढ़ गया। अब जब क्वांटिटी बढ़ेगा, डिमांड कर्व का कंसेप्ट एक और क्या बात क्या कहता है, keeping all other things as assumptions की सब स्टेशनरी है, अगर क्वांटिटी बढ़ रही है, अगर क्वांटिटी डिमांडेड बढ़ रही है तो प्राइस भी बढ़ेगा। पहले P1 था तो अब P2 हो गया। क्यों? पहले दस कमोडिटीज प्रोड्यूस हो रही थी, अभी भी दस ही प्रोड्यूस हो रही है, प्रोडक्शन में दस ही आ रही है। ठीक है, पहले खरीदार कितने थे? दस थे, दस प्रोड्यूस हो रही थी, दस बिक्री थी, तो प्राइस उस हिसाब से था। अभी भी दस प्रोड्यूस हो रही है, पर बिकने के लिए, खरीदने के लिए कितने लोग हैं? बीस लोग हैं, तो ऑटोमेटिकली प्राइस बढ़ जाएगा। तो इसीलिए ये आपका डिमांड कर्व इस तरीके से बनता है। ठीक है, तो डिमांड समझ आ गया, एग्रीगेट डिमांड कब बढ़ेगी? जब किसी प्रोडक्ट की परचेजिंग बढ़ रही है और एक तो ऑटोमेटिकली डिमांड बढ़ जाएगी, या किसी सर्विसेज की परचेजिंग बढ़ रही है। ओके, चलिए सेकंड क्वेश्चन देखेंगे। सीडीएस 2015 2 में पूछा जा चुका है, प्राइस डिस्क्रिमिनेशन का मतलब पूछा हुआ, बहुत सिंपल क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन छोड़ के आने वाले नहीं होते, बस प्राइस डिस्क्रिमिनेशन का मतलब पता हो तो वो इजीली आंसर बच्चा इसमें कर सकता है। चार ऑप्शंस है। सबसे पहला, अगर प्राइस इंक्रीज होता है in a commodity over time, time के हिसाब से अगर प्राइस इंक्रीज हो जाता है, फॉर एग्जांपल रिनॉल्ड्स का पेन आज एक रुपए का है, एक साल बाद दो रुपए का हो गया, दो साल बाद तीन रुपए का हो गया। ऑप्शन बी कहता है a situation where the same product is sold to different consumer for different prices. Product एक ही है, ठीक है, प्रोडक्ट रिनॉल्ड्स का पेन ही है, लेकिन रिनॉल्ड्स का पेन ए को पांच रुपए में दे रहे हैं, बी को दस रुपए में दे रहे हैं और सी को पंद्रह रुपए में दे रहे हैं। ऑप्शन सी क्या कहता है, subsidisation of product by the government to sell it at a lower price, जो आपको सरकार सब्सिडी देती है, जैसे गैस सिलेंडर के ऊपर सब्सिडी मिलती है ना। ऑप्शन डी कहता है general decrease in price of a commodity over time, अगर प्राइस डिक्रीज हो रहा है, यानी कि पहले तीन रुपए का था, फिर दो रुपए का हो गया, फिर एक रुपए का हो गया, ठीक है, तो ये जो है आपका चार ऑप्शन है। आंसर क्या होगा, प्राइस डिस्क्रिमिनेशन क्या होता है? आंसर देखो इस केस में होगा आपका option B, option B will be the correct answer. क्यों? देखो जो ऑप्शन ए है वो तो बात हो रही है पॉजिटिव इन्फ्लेशन की, जब आपके प्राइसेस बढ़ रहे हैं, ठीक है। ऑप्शन डी है नेगेटिव इन्फ्लेशन, जब आपके प्राइसेस घट रहे हैं, ठीक है। ऑप्शन सी तो गवर्नमेंट की सब्सिडी है, ये प्राइस डिस्क्रिमिनेशन में नहीं आती। सब्सिडी गवर्नमेंट जो प्रोवाइड कर रही है डिफरेंट सेक्शंस को भी प्रोवाइड कर रही है होती है। फॉर एग्जांपल अगर पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में सस्ते दामों में दाल और चावल प्रोवाइड किए जा रहे हैं तो उसको हम वेलफेयर स्कीम्स या बेनिफिशियरी स्कीम्स के अंदर काउंट करते हैं, उसको हम प्राइस डिस्क्रिमिनेशन नहीं कहेंगे, ठीक है, उसको प्राइस डिस्क्रिमिनेशन हम नहीं कहेंगे। प्राइस डिस्क्रिमिनेशन क्या होता है, जब प्रोडक्ट कंज्यूमर को डिफरेंट प्राइसेस पे सेल किया जा रहा है सेम प्रोडक्ट, ठीक है। अब प्राइस डिस्क्रिमिनेशन की अगर आप डेफिनेशन देखो तो क्या लिखता है, it is a selling strategy that charges customer different prices for the same product और service based on what the seller think that they can get the consumer to agree to. कई रेस्टोरेंट्स में इंडिया में अगर आप टूरिस्ट प्लेस के ऊपर जाते हो, आपने देखा होगा जहां पर फॉरेन टूरिस्ट बहुत ज्यादा आते हैं, वहां पर एक मेन्यू उन्होंने रखा होता है इंडियंस के लिए जो लोकल इंडियन टूरिस्ट हैं, और एक मेन्यू उन्होंने फॉरेन टूरिस्ट्स के लिए अलग रखा होता है, ठीक है, क्योंकि उनको पता है कि फॉरेन टूरिस्ट जो है उनकी paying capability as compare to the Indian tourist वो ज्यादा है, ठीक है। तो इसी वजह से यहां पर प्राइस डिस्क्रिमिनेशन वो प्रैक्टिस करते हैं। सेम अगर आप डिश मंगाते हो तो सेम डिश इंडियंस को अलग प्राइस पर चार्ज की जाती है, फॉरेनर्स को अलग प्राइस पर चार्ज की जाती है। तो ये एक एग्जाम्पल है प्राइस डिस्क्रिमिनेशन का।
अब अगर हम प्योर प्राइस डिस्क्रिमिनेशन की बात करें तो हर क-, एक होता है प्योर प्राइस डिस्क्रिमिनेशन कि जो कंज्यूमर आ गया हर से मैक्सिमम प्राइस लेने की कोशिश करनी है कि कोई फिक्स प्राइस है ही नहीं। पहले एक ग्राहक आया उससे एक रुपया ले लिया, फिर दूसरा आया उससे दो रुपये ले लिए, फिर तीसरा आया उससे तीन रुपये ले लिए, तो प्योर प्राइस डिस्क्रिमिनेशन है, ठीक है। जो ज्यादा ये बहुत कम यूज होती है, ठीक है, ये बहुत, ये नहीं यूज की जाती है जनरली। ये वाली प्राइस डिस्क्रिमिनेशन यूज की जाती है जहां पर ग्रुपिंग की जाती है कि इंडियंस और फॉरेनर्स की ग्रुपिंग कर दी कि इंडियन से हमने ये लेना है और फॉरेनर से हमने ये लेना है, ठीक है जी। चलिए next question, third question, Brent index is associated with, ये भी सीडीएस 2011 में पूछा जा चुका है। ब्रेंट इंडेक्स सिंपल सा सवाल है, मुश्किल नहीं है, न्यूज़पेपर में भी अक्सर आता रहता है। Crude oil prices, copper future prices, gold future prices और shipping rate index. Brent index क्या होता है? आसान सा सवाल है। चलिए आंसर यहां पर क्या हो जाएगा? Option A, crude oil prices का ये एक इंडेक्स होता है, ब्रेंट इंडेक्स। ओके, तो Brent crude is a major trading classification of sweet light crude oil that serves as a major benchmark price for purchase of oil world wide. बहुत ज्यादा डिटेल में हमें इसकी जाने की जरूरत नहीं है। फोर्थ क्वेश्चन अगेन सीडीएस 2013 में पूछा जा चुका है। Which one among the following is a fixed cost to a manufacturing firm in the short run? इनमें से कौन सी एक फिक्स्ड कॉस्ट है एक मैन्युफैक्चरिंग फर्म के लिए, एक फर्म जो प्रोडक्शन कर रही है किसी गुड की। Option A insurance on building, option B overtime payment to workers, option C cost of energy and option D cost of raw material. Short run में इनमें से कौन सा फिक्स्ड कॉस्ट है? दो टाइप की कॉस्ट होती हैं एक बिजनेस के लिए, फिक्स्ड कॉस्ट और वेरिएबल कॉस्ट। अगर आपको इनका मतलब पता है तब तो आप आंसर इजीली कर दोगे, नहीं पता है तो फिर दिक्कत आएगी। आंसर इस केस में होगा आपका option A insurance on building. ठीक है, अब फिक्स्ड कॉस्ट क्या होता है? सबसे पहले फिक्स्ड कॉस्ट को समझते हैं क्या होता है। फिक्स्ड कॉस्ट वो कॉस्ट होता है जिससे गुड्स जो प्रोड्यूस हो रहे हैं या सर्विसेज जो प्रोड्यूस हो रही हैं उनके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा। गुड्स और सर्विसेज जो प्रोडक्शन है उसके ऊपर इफेक्ट नहीं पड़ रहा। Sorry, fixed cost is a cost that does not change with an increase और decrease in the amount of goods. अगर आपने ज्यादा प्रोडक्शन कर दी फिक्स्ड कॉस्ट तब भी उतनी ही रहेगी, अगर आपने कम प्रोडक्शन कर दी फिक्स्ड कॉस्ट तब भी उतनी रहेगी। फॉर एग्जाम्पल आप फैक्ट्री में रेंट देते हो, ठीक है, आप अपनी फैक्ट्री आपने लगाई हुई है, आप वहां पे रेंट देते हो, आपका रेंट जो है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज है फॉर एग्जाम्पल। अब आप फॉर एग्जाम्पल शूज बनाते हो, ठीक है, अगर आप हंड्रेड पेयर ऑफ शूज बना रहे हो तब भी आपका रेंट पचास हजार आपको देना पड़ेगा, 200 पेयर बना रहे हो तब भी रेंट पचास हजार देना पड़ेगा, 1000 पेयर बना रहे हो तब भी रेंट आपका पचास हजार रहेगा, यानी कि आपका रेंट कम नहीं होएगा। ठीक है, तो फिक्स्ड कॉस्ट वो एक्सपेंसेस हैं जो कंपनी को पे करने ही करने हैं। अगर लॉकडाउन लग गया था जब कोविड के टाइम पे, कोई प्रोडक्शन नहीं हुई, तब भी रेंट पे करना पड़ेगा। अब उसमें सब में मत जाना कि सरकार ने कहा था कि रेंट मत दो, ये वो, ये सब बहसबाजी मत करना। कंसेप्ट को समझने की कोशिश करो कि अगर नहीं भी हो रही प्रोडक्शन तब भी रेंट तो जाएगा ही जाएगा, यानी कि प्रोडक्शन के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है या आपने कितना बेचा उसके ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, वो तो आपका फिक्स्ड कॉस्ट है। ठीक है, दूसरी तरफ वेरिएबल कॉस्ट क्या होता है? वेरिएबल कॉस्ट वो एक्सपेंसेस होते हैं जो प्रोडक्शन के हिसाब से चेंज करते हैं। अगर आप हजार पेयर ऑफ शूज बना रहे हो तो आपको रॉ मटेरियल हजार पेयर के हिसाब से खरीदना पड़ेगा। अगर आप 2000 पेयर बना रहे हो तो 2000 के हिसाब से खरीदना पड़ेगा। तो 1000 और 2000 पेयर ऑफ शूज में आपको एक्स्ट्रा रॉ मटेरियल जो खरीदना पड़ेगा वो आपका वेरिएबल कॉस्ट हो गया। 1000 शूज बना रहे हो तो बिजली का खर्चा 1000 शूज के हिसाब से आएगा, 2000 बना रहे हो तो 2000 के हिसाब से आएगा, इलेक्ट्रिसिटी का बिल भी वेरिएबल कॉस्ट हो गया। अगर आप वर्कर से काम ले रहे हो, ओवर टाइम ले रहे हो, अगर आप प्रोडक्शन इंक्रीज करना चाहते हो, आपको लगता है कि ओवर टाइम लेना पड़ेगा, 1000 शूज बनाने के लिए आपको ओवर टाइम की जरूरत नहीं थी, 2000 बनाने के लिए ओवर टाइम की जरूरत है, तो वो जो ओवर टाइम का पैसा आप वर्कर को दोगे वो आपका वेरिएबल कॉस्ट हो गया। ठीक है, तो प्रोडक्शन के इंक्रीज या डिक्रीज होने से जिस कॉस्ट में फर्क आता है उसको वेरिएबल कॉस्ट बोलते हैं। अब यहां पर बात क्या हो रही थी शॉर्ट रन में। अब शॉर्ट रन में इंश्योरेंस प्रीमियम जो है वो फिक्स्ड कॉस्ट होगा। क्यों? इंश्योरेंस प्रीमियम तो आपका फिक्स रहेगा ना उस साल के लिए, वो चेंज नहीं होगा, वो आपकी प्रोडक्शन के ऊपर डिपेंड नहीं करता। आप अगर बिजनेस हाउस से हो, किसी बिजनेस फैमिली से हो, तो आप अपने बिजनेस का इंश्योरेंस करा करके देखो, या इंश्योरेंस कंपनी वाले के पास जाओ और उसको पूछो कि अगर मेरे इतना बिक गया, मेरा 1 लाख रुपए का सामान बिक गया तो मैं तुम्हें इतना प्रीमियम दूंगा, नहीं तो नहीं दूंगा। इंश्योरेंस वाला कहेगा लो भैया हाथ जोड़े, हम नहीं करेंगे आपका इंश्योरेंस। ठीक है, इंश्योरेंस प्रीमियम आपका फिक्स्ड रहेगा, प्रोडक्शन से कोई फर्क नहीं पड़ता, इसीलिए आंसर इसका इंश्योरेंस था। चलिए fifth and last question, the income elasticity of demand for inferior goods is, income elasticity of demand for inferior goods, CDS 2013। दो कंसेप्ट पता होने चाहिए, एक तो इनकम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का कंसेप्ट पता होना चाहिए, एक इंफीरियर गुड्स का कंसेप्ट पता होना चाहिए। अगर ये नहीं पता है तो क्वेश्चन नहीं होगा। ऑप्शंस दिखा देते हैं आपको, less than zero, less than one, less than zero, equal to one, greater than one. चलिए आंसर इस केस में क्या होगा? आंसर इस केस में होगा आपका लेस देन जीरो। इस केस में आपका आंसर होगा लेस देन जीरो। ठीक है, तो option B will be the correct answer. ठीक है, तो सबसे पहले समझते हैं कि इनकम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड क्या होता है। So basically this refers to the sensitivity of the quantity demanded for a certain good to change in real income of the consumer. जब कंज्यूमर की इनकम चेंज हो रही है, चाहे वो इंक्रीज हो रही है चाहे वो डिक्रीज हो रही है, उसका उसकी परचेजिंग पावर पे, या फिर हम ये कह सकते हैं कि जो गुड्स डिमांडेड हैं उनके ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा, उसको हम क्या कहते हैं, इनकम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर कंज्यूमर की इनकम बढ़ रही है तो कुछ गुड्स ऐसे होंगे जिनकी डिमांड वो और ज्यादा करना शुरू करेगा। आपके पास और ज्यादा पैसा आएगा तो आप और ज्यादा डिमांड करोगे। कुछ गुड्स ऐसे होंगे जिससे जिसमें इनकम बढ़ रही है तो डिमांड कम होगी। ठीक है, तो ऐसे पाँच टाइप के इनकम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड होते हैं। सबसे पहले हाई, हाई में कौन से आते हैं? हाई में वो आते हैं a rise in income comes with bigger increase in the quantity demanded. Income बढ़ी और इनकम अगर 10% बढ़ी लेकिन जो गुड्स डिमांडेड है वो 20% से बढ़ गया। ठीक है, वे अगर इनकम 10% से बढ़ी, गुड्स डिमांडेड 20% से बढ़ गया। दूसरा unitary, the rise in income is proportionate to the increase in quantity demanded. जितना परसेंट इनकम बढ़ी उतना परसेंट उस गुड का डिमांड बढ़ गया। पहले कोई प्याज नहीं खाता था, उसका इनकम बढ़ गया तो उसने कहा कि यार अब मैं प्याज खा सकता हूं, तो जितना इनकम बढ़ा उसके हिसाब से उसने अपना प्याज का कंजम्पशन बढ़ा दिया। लो, इनकम जितनी बढ़ी डिमांड बढ़ी उतनी, पर उत, उस प्रपोर्शन में नहीं बढ़ी। इनकम फॉर एग्जांपल 10% इंक्रीज हुआ पर डिमांड उस गुड का सिर्फ 5% इंक्रीज हुआ। जीरो, इनकम तो बढ़ी है पर डिमांड चेंज नहीं हुई, डिमांड अभी भी उतनी ही है, डिमांड उसी चीज की है। नेगेटिव, इनकम इंक्रीज हुई पर उस पर्टिकुलर गुड की डिमांड ना बढ़ी ना सेम रही, वो कम हो गई। और ये कौन से गुड्स होते हैं? Inferior goods, inferior goods, inferior goods कहा जाता है इनको। फॉर एग्जाम्पल किसी घर में पहले गैस सिलेंडर नहीं था, अफोर्डेबिलिटी नहीं थी, तो वो केरोसिन मिट्टी का तेल इस्तेमाल करते थे खाना बनाने के लिए। ठीक है, पर इट इज डेंजरस, हेल्थ के लिए भी अच्छा नहीं है, सारी चीजें हैं। तो जब उसकी इनकम बढ़ी तो वो अब अफोर्ड कर सकता है गैस सिलेंडर का खर्चा, तो ऑटोमेटिकली केरोसिन की डिमांड कम हो जाएगी। ठीक है, इसीलिए इनको इंफीरियर गुड्स कहा जाता है, क्योंकि इनकी जो डिमांड है वो इंक्रीज इन इनकम के साथ जो है वो कम होती है।
वो कम होती है। सो, अगर हम इंफीरियर गुड को डिफाइन करें, so an inferior good is an economic term that describes a good whose demand drops when people's income rise. These goods fall out of favour as incomes and the economy improves as consumer begin buying more costly substitutes. Economy पे भी इसका फायदा होता है क्योंकि कंज्यूमर जो है वो और महंगे प्रोडक्ट्स जो है वो बाय करना शुरू कर देता है। ओके, चलिए ऑल राइट गाइस, तो यहाँ पर हमारा lecture जो है ये वाला एंड करते हैं। I hope आप लोगों को मजा आया होगा और कुछ नए कंसेप्ट्स भी सीखने को मिले होंगे। मिलेंगे तब अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best and bye bye. बाकी की प्लेलिस्ट आपकी स्क्रीन पे है, चैनल को सब्सक्राइब करना, शेयर करना मत भूलिएगा। Take care.